गुड मॉर्निंग बच्चों। आज मैं आपको भाषा के बारे में कुछ बताने जा रही हूँ। आज मैं आपको भाषा के बारे में अपनी अपनी भाषा, अपनी अपनी बात कुछ पढ़ाने के लिए जा रही हूँ, ठीक है? यहाँ पर क्या है? सुनना और बोलना, लिखना और पढ़ना। तो सुन करके जो बात हम समझते हैं, जैसे इस चित्र में देखिए, अध्यापिका बोलकर अपनी बात समझा रही है तो बोलकर हम बोलते हैं और ये क्या कर रहा है? सुनने का काम कर रहा है। सुनकर वह क्या कर रही है? शिक्षक की बातों को वो समझ रहा है। तो क्या हुआ? सुनकर और बोलकर समझना, ठीक है? इसमें है लिखना और पढ़ना। इस चित्र में बच्चे प्रश्न पढ़कर उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखकर बता रहे हैं। तो ये जो यहाँ पर जो प्रश्न है उसके उत्तर को लिख करके और उत्तर पुस्तिका में लिख करके बता रही हैं। तो ये क्या कर रहा है? लिख करके वो पढ़ा रही है और ये सुन करके बोल रहा है, बोल रही है, ठीक है? तो सुनकर या पढ़ने समझने लिख, तो भाषा हम लोग किसे कहते हैं? सुनकर या पढ़कर समझ, समझने और लिखकर या बोलकर अपनी बात समझाने का तरीका या माध्यम भाषा कहलाता है। तो जो भी बात हम सुनकर, पढ़कर, सुन और लिखकर जो समझते हैं वह क्या कहलाता है? भाषा कहलाता है। इस प्रकार से सुनना, बोलना, पढ़ना व लिखना भाषा के चार कौशल है। भाषा के कितने कौशल हैं? चार कौशल है। सुनना, बोलना, पढ़ना व लिखना भाषा के चार कौशल है, ठीक है। भाषा के रूप, अब हम जानते हैं कि भाषा के कितने रूप होते हैं। तो भाषा के दो रूप होते हैं, पहला मौखिक रूप और दूसरा लिखित रूप। तो मौखिक रूप कौन सा कहलाता है? बोलकर अपनी बातों को दूसरों को समझाना और सुनकर दूसरी की बात को समझना ही भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। बोलकर हम जो बोलते हैं और दूसरों को बात सुन करके जो समझते हैं वो क्या कहलाता है? मौखिक भाषा कहलाता है। लिख कर हम अपनी बात दूसरों को समझाना और पढ़कर दूसरी की बात को समझना ही भाषा का लिखित रूप कहलाता है। जो हम लिख करके दूसरों को समझाते हैं और पढ़कर दूसरों की बातों को जो हम समझते हैं वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है, ठीक है। हमने क्या अभी तक हमने क्या क्या सीखा, हमने आपको क्या क्या बताया, ये है यहाँ पर, ठीक है। हम अपनी बात हम अपनी बात समझाने तथा दूसरों की बात समझने के तरीकों को क्या कहते हैं? भाषा कहते हैं। सुनना, बोलना, पढ़ना व लिखना भाषा के चार कौशल हैं। हम दूसरों की बातें सुनकर या पढ़कर समझते हैं वह भाषा कहलाता है। हम अपनी बातें बोलकर या लिखकर समझाते हैं भाषा कहलाता है। बोल कर या लिख कर जो समझाते हैं वो क्या हो गया? मौखिक। और जो लिख कर या सुनकर समझते हैं वो क्या हो गया? लिखित। भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। तो बोलकर अपनी बात को समझाना और सुनकर दूसरों की बात को समझना भाषा का मौखिक रूप कहलाता है, ठीक है। लिखकर अपनी बात समझाना और पढ़कर दूसरों की बात समझना भाषा का लिखित रूप कहलाता है, ठीक है। Thank you. आज का ये चैप्टर आपका यहीं पे ख़त्म होता है। Thank धन्यवाद।